Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज के Daily Current Affairs की सीरीज में हम लोग देखेंगे 27 July 2023 के Current Affairs को। वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो के एंड में 26 July 2023 के Current Affairs का रिवीजन करेंगे और ये Current Affairs आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं आज का Current Affairs. क्वेश्चन है पहला कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने बांग्लादेश के विरुद्ध तीसरे वनडे मैच के दौरान अभद्र व्यवहार के लिए भारतीय महिला टीम के किस खिलाड़ी को दो मैचों के लिए निलंबित कर दिया है? आंसर है इसका ऑप्शन बी हरमनप्रीत कौर को। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने बांग्लादेश के विरुद्ध तीसरे वनडे मैच के दौरान अभद्र व्यवहार के लिए भारतीय महिला टीम के कप्तान हरमनप्रीत कौर को दो मैचों के लिए निलंबित कर दिया है। हरमनप्रीत को आईसीसी आचार संहिता के दो अलग-अलग उल्लंघन के लिए दो अंतर्राष्ट्रीय मैच से निलंबित कर दिया गया है। मेरा गांव मेरी धरोहर निम्नलिखित में से किस मंत्रालय की पहल है? आंसर है ऑप्शन सी संस्कृति मंत्रालय की। केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह 27 July 2023 को आज़ादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में एक अनूठी पहल मेरा गांव मेरी धरोहर का शुभारंभ करेंगे। यह राष्ट्रीय सांस्कृतिक मानचित्रण मिशन के अंतर्गत संस्कृति मंत्रालय की एक अखिल भारतीय पहल है। इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य उनतीस राज्यों और सात केंद्र शासित प्रदेशों में फैले भारत के साढ़े छह लाख गांवों का सांस्कृतिक मानचित्र कर, मानचित्रण करना है। 24-25 July 2023 को आठवीं भारत ऑस्ट्रेलिया रक्षा नीति वार्ता डिफेंस पॉलिसी टॉक्स डीपीटी कहाँ संपन्न हुई? आंसर है इसका ऑप्शन बी कैनबरा में। ऑस्ट्रेलिया के कैनबरा में 24-25 July 2023 को आठवीं भारत ऑस्ट्रेलिया रक्षा नीति वार्ता डीपीटी संपन्न हुई। यह रक्षा नीति वार्ता रक्षा मंत्रालय में विशेष सचिव श्रीमती निवेदिता शुक्ला वर्मा और ऑस्ट्रेलिया के रक्षा विभाग में कार्यवाहक उप सचिव श्री स्टीवन मूर की सह अध्यक्षता में हुई। आईएसएसएफ जूनियर शूटिंग विश्व चैंपियनशिप के 50 मीटर पिस्टल इवेंट में भारतीय खिलाड़ी कमलजीत ने कौन सा पदक जीता?
आंसर है ऑप्शन ए, स्वर्ण पदक। ISSF shooting junior world championship 2023 में भारतीय युवा निशानेबाज कमलजीत ने कोरिया के चांगवोन में आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में पुरुषों की 50 मीटर पिस्टल इवेंट में स्वर्ण पदक जीता। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? आंसर है इसका ऑप्शन ए, केवल एक, कि 1 मई 2016 को बिहार के समस्तीपुर से प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना शुरू की गई थी। ये गलत है क्योंकि 1 मई 2016 को ये बिहार से नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश के बलिया से प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत की गई थी। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना वित्त वर्ष 2022-23 में प्रति व्यक्ति खपत में वृद्धि तीन दशमलव जीरो एक से बढ़कर तीन दशमलव सात एक हो गई है। पीएमयूवाई यानी कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना लाभार्थियों द्वारा लिया गया कुल रिफिल 2018-19 में 16 करोड़ से बढ़कर 2022-23 में 35 करोड़ हो गया है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा 1 मई 2016 को उत्तर प्रदेश के बलिया से प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना शुरू की गई थी। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना भारत सरकार द्वारा शुरू की गई एक बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है। उज्ज्वला योजना के अंतर्गत भारत सरकार एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराती है। एलपीजी कनेक्शन केवल गरीबी रेखा से नीचे के परिवारों से संबंधित महिलाओं को दिया जाता है। 26 July 2023 को कारगिल विजय दिवस की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? आंसर है ऑप्शन सी, 24वीं वर्षगांठ। 26 July 2023 को कारगिल विजय दिवस की 24वीं वर्षगांठ मनाई गई। भारत में प्रत्येक वर्ष 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है। इस दिन भारत और पाकिस्तान की सेनाओं के बीच वर्ष 1999 में कारगिल युद्ध हुआ था, जो लगभग 60 दिनों तक चला और 26 जुलाई के दिन उसका अंत हुआ और इसमें भारत विजयी हुआ। कारगिल विजय दिवस युद्ध में शहीद हुए भारतीय जवानों के सम्मान हेतु यह दिवस मनाया जाता है। उस समय भारत के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे। लोकसभा में किस तिथि को वन संरक्षण संशोधन विधेयक 2023 पारित किया गया? आंसर है ऑप्शन डी, 26 July 2023 को। लोकसभा में 26 July 2023 को वन संरक्षण संशोधन विधेयक 2023 पारित कर दिया गया। यह विधेयक वन संरक्षण अधिनियम 1980 में संशोधन के बारे में है। इनमें राष्ट्रीय सुरक्षा परियोजनाओं, सड़क के किनारे छोटी सुविधाओं और निवास की ओर जाने वाली सार्वजनिक सड़कों के लिए आवश्यक देश की सीमा के 100 किलोमीटर की सीमा के भीतर की भूमि शामिल है। इसमें वनों में की जाने वाली कुछ गतिविधियों को निर्दिष्ट किया गया है। इसमें शामिल चेक पोस्ट, बाड़ लगाना और पुल निर्माण करना, चिड़ियाघर, सफारी और इको पर्यटन सुविधाओं की अनुमति का प्रावधान किया गया है।
हाल ही में भारत के किस रेलवे स्टेशन को यूनेस्को एशिया पैसिफिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर है option B, Byculla railway station को। मध्य रेलवे के एक सौ उनहत्तर साल पुराने भायखला रेलवे स्टेशन की ऐतिहासिक इमारतों के डिजाइन और निर्माण में वैश्विक ध्यान आकर्षित किया है। भायखला रेलवे स्टेशन को सांस्कृतिक विरासत संरक्षण 2022 के लिए यूनेस्को द्वारा एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत संरक्षण पुरस्कार से सम्मानित किया है। रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय निम्नलिखित में से किसके सहयोग से नई दिल्ली में 27-28 जुलाई 2023 को भारत में वैश्विक रसायन और पेट्रोकेमिकल विनिर्माण केंद्र GCPMH 2023 विषय पर शिखर सम्मेलन के तीसरे संस्करण का आयोजन कर रहा है? आंसर है ऑप्शन सी, फिक्की के सहयोग से। रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय फिक्की के सहयोग से नई दिल्ली में 27-28 जुलाई 2023 को भारत में वैश्विक रसायन और पेट्रोकेमिकल विनिर्माण केंद्र विषय पर शिखर सम्मेलन के तीसरे संस्करण का आयोजन करेगी। इस दो दिवसीय शिखर सम्मेलन का उद्घाटन वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन करेंगी। यह शिखर सम्मेलन वैश्विक नेताओं, अधिकारियों, प्रमुख उद्योगपतियों, राज्य सरकारों और दुनिया भर के विशेषज्ञों को भारतीय रसायन और पेट्रोकेमिकल उद्योग के क्षेत्र में प्रमुख विकास और आगे बढ़ने पर चर्चा करने के लिए एक साथ लाएगा। आज़ादी का अमृत महोत्सव के समापन 15 अगस्त 2023 को किस कार्यक्रम के रूप में की गई है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, मेरी माटी मेरा देश। आज़ादी का अमृत महोत्सव की शुरुआत 12 मार्च 2021 को साबरमती से दांडी तक मार्च के साथ शुरू हुई थी। अब मेरी माटी मेरा देश अभियान की परिकल्पना आज़ादी का अमृत महोत्सव के समापन कार्यक्रम के रूप में की गई है। इस अभियान में वसुधा वंदन शिला फलकम स्मारक को शामिल करते हुए ग्रामीण क्षेत्रों में कई कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। मेरी माटी मेरा देश अभियान का आयोजन 9 से 15 अगस्त 2023 तक की जाएगी। पूरे देश के लगभग 7500 ब्लॉकों से चयनित युवा दिल्ली के कर्तव्य पथ पर इस कार्यक्रम के लिए एकत्रित होंगे। वे अगस्त 2023 में आयोजित होने वाले इस मेगा कार्यक्रम में अपने राज्यों के सभी गांवों या ग्राम पंचायतों में ग्राम पंचायतों से मिट्टी लेकर आएंगे। तो चलिए अब 26 जुलाई 2023 के Current Affairs का रिवीजन करते हैं। हाल ही में कौन नागालैंड से राज्यसभा की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला सदस्य बनी है? तो एस फांगनो कोन्याक। नागरिक उड्डयन मंत्री श्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने 25 जुलाई 2023 को कहा हेली शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किया? तो खजुराहो, मध्य प्रदेश में। 22 से 24 जुलाई तक तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन एवं एक्सपो 2023 का आयोजन सॉरी कहाँ किया गया? तो ये वाराणसी, उत्तर प्रदेश में।
निम्नलिखित कथनों में से सभी कथन सत्य हैं कि लोकसभा ने 25 जुलाई 2023 को जैव विविधता संशोधन विधेयक 2022 पारित किया है। विधेयक का उद्देश्य औषधीय पौधों पर अनुसंधान को बढ़ावा देना, पौधों पर आधारित दवाओं के उत्पादन को प्रोत्साहित करना और वन उपज का लाभ स्थानीय व्यक्तियों को पहुंचाना है। यह विधेयक घरेलू कंपनियों के लिए अनुपालन आवश्यकताओं को सरल बनाने के लिए जैविक जैविक विविधता अधिनियम 2002 में संशोधन करेगा। हाल ही में किसे विश्व व्यापार संगठन के तेरहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन के क्या अध्यक्ष बनाया गया है? तो डॉक्टर थानी अल जेयोदी को संयुक्त अरब अमीरात के विदेश व्यापार मंत्री हैं ये। 24 जुलाई 2023 को जोहान्सबर्ग में आयोजित फ्रेंड्स ऑफ ब्रिक्स बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने। भारत की स्थिति से गैर बासमती सफेद चावल के निर्यात पर रोक लगा दिया है तो 20 जुलाई 2023 से। यह निर्णय खाद्य एवं उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय द्वारा लिया गया है। भारत दुनिया में चावल का सबसे बड़ा निर्यातक है। वहीं देश से निर्यात होने वाले कुल चावल में गैर बासमती सफेद चावल की हिस्सेदारी लगभग 25 फीसदी है। भारत प्रमुख रूप से थाईलैंड, इटली, स्पेन, श्रीलंका और अमेरिका को गैर बासमती चावल निर्यात करता है। कारगिल विजय दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये 26 जुलाई को मनाया जाता है। हाल ही में कौन सा देश लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाह पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो वो है रूस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात के पहले ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन कहाँ करेंगे? तो ये इसका आंसर हो जाएगा हिरासर में। केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान ने पुस्तक कृष्णा द सेवंथ सेंस का मलयालम अनुवाद जारी किया। इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो देवाशीष चटर्जी हैं। तो ये थे आज के Current Affairs. आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।